Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope all of you are healthy and wealthy. आज की मेरे वीडियो का जो रिव्यू है वो है MYLO VEDA UBTAN FACE WASH के ऊपर। So let's get started. ये है MYLO VEDA UBTAN FACE WASH। ये वाला जो फेस वॉश है वो एक traditional ayurvedic face wash है और ये वाला फेस वॉश जो है वो cruelty free है और toxin free है, Australian certified है और जो भी इंग्रेडिएंट्स इसमें यूज़ किया गया है वो सारा कुछ वेगन है, सेफ है हमारे स्किन के लिए। ऐसा कुछ इंग्रेडिएंट्स इसमें नहीं मिक्स किया गया है जिसकी वजह से हमारी स्किन को कोई नुकसान हो, कोई डैमेज हो, ऐसा कुछ नहीं है। सारा कुछ अर्थली इंग्रेडिएंट्स है, सब कुछ सही है इसका। और सबसे बड़ी बात है एक आयुर्वेदिक है और वेगन है। और इसका जो क्वांटिटी है वो है 100 ml और इसका जो प्राइस है वो है 249। तो 249 प्राइस में 100 ml quantity सही है। ऐसा नहीं है कि ज़्यादा प्राइस है या फिर कम प्राइस है, ऐसा नहीं है। जो भी इसका प्राइस है क्वांटिटी के हिसाब से सही है, क्योंकि इसमें ऐसा सारा कुछ इंग्रेडिएंट्स मिक्स गया गया है जो बहुत ही अच्छा होता है हमारे स्किन के लिए। ये वाला ubtan face wash है तो उसका बेसिक इंग्रेडिएंट्स ubtan तो है ही, उसके अलावा भी उसका मेन इंग्रेडिएंट्स है nalpamaradi oil। जो nalpamaradi oil और ubtan है ये दोनों ही हमारे स्किन को ब्राइटनिंग के लिए यूज किया जाता है और स्किन को डिटेनिंग के लिए यूज किया जाता है। सो, ये वाला फेस वॉश का जो मेन इंग्रेडिएंट्स है वो है nalpamaradi oil और ubtan, ये दोनों। इसके अलावा saffron extract यूज किया गया है, sandalwood oil यूज किया गया है, almond oil भी है। सो, ये सारा कुछ जो चीज़ें हैं ना, ये सब कुछ हमारे स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल है, बहुत अच्छा होता है। तो बहुत ही अच्छा एक फेस वॉश है ये वाला face wash, ubtan face wash जो है। तो ये वाला फेस वॉश का जो बेसिक बेनिफिट है, मतलब ये वाला फेस वॉश बेसिकली बनाया गया है स्किन को डिटैन करने के लिए और स्किन को कॉम्प्लेक्शन को ब्राइटनिंग के लिए। इसके अलावा भी ये वाला फेस वॉश आपके स्किन को अच्छे से exfoliate करता है, क्योंकि ये वाला जो फेस वॉश है इसमें scrubber है। जैसे स्क्रबिंग में जो भी स्क्रब होता है मार्केट में, इस पे दाना दाना जैसा होता है, जिसकी वजह से हमारा स्किन जो है वो exfoliate होता है। ये वाला फेस वॉश भी ऐसा है। ये वाला फेस वॉश में भी ऐसा दाना दाना है, मतलब scrubber यूज किया गया है ये वाला फेस वॉश में, जिसकी वजह से आपका जो स्किन है वो exfoliate हो जाता है। तो ये वाला बेसिकली ये वाला जो फेस वॉश है वो मैं बोलूँगी ये डिटेनिंग के लिए बनाया गया है। स्किन जैसे कि धूप की वजह से टैन हो जाता है ना, उसको अच्छे से वो हटा देता है। क्योंकि मैं काफ़ी समय से यूज़ कर रही हूँ वाला फेस वॉश को, तो मैं बता सकती हूँ मैं इसको डेफिनेटली कि आपका जो स्किन टोन को जैसे कि बोला गया है स्किन को वाइटनिंग करने के लिए, मतलब स्किन कॉम्प्लेक्शन को थोड़ा सा अच्छा करता है, ऐसा बोला गया है। स्किन कॉम्प्लेक्शन जैसे कि हम लोग नॉर्मली स्किन जो है ना ज़्यादातर सबका ब्राइटर ही होता है, टैनिंग की वजह से जो स्किन है थोड़ा सा डाल पड़ जाता है, ऐसा कुछ हो जाता है। लेकिन यहाँ पर जो nalpamaradi oil और ubtan का यूज़ किया गया है, इसकी वजह से जो टेन जो है हमारे स्किन से हट जाता है ये वाला face wash की यूज़ करने के बाद। तो टेन हट जाता है तो स्किन ऑटोमेटिकली वो ऐसा लगता है स्किन अच्छा हो गया है, स्किन गोरा हो गया ऐसा लगता है। तो ऐसे कोई, ऐसा कोई इसमें इफेक्ट नहीं है कि ये वाला face wash directly आपकी स्किन को गोरा बनाता है, ऐसा कुछ नहीं है। बस टेन को हटा देता है, इसकी वजह से आपको फील होता है कि हाँ स्किन जो है वो ब्राइटर कॉम्प्लेक्शन लग रहा है, ऐसा लग रहा है। और सेकंड जो चीज़ है, ubtan जो होता है वो येलो कलर का आता है, एक येलो कलर का स्टेन आ जाता है स्किन पे। तो ये वाला face wash जो है ना, तो वो ऐसे तो अच्छा है, स्किन को डिटेनिंग करता है, तो इसकी वजह से अच्छा एक कॉम्प्लेक्शन मिल जाता है स्किन में। लेकिन एक जो कॉम्प्लेक्शन आता है ना स्किन में, वो एक येलो टाइप का आ जाता है, क्योंकि जो ubtan है वो एक येलो कलर का स्टेन हमारा स्किन पे छोड़ता है, जिसकी वजह से ये वाला face wash use करने के बाद आपका जो स्किन है थोड़ा सा येलो येलो टाइप का भी लगता है। ऐसा नहीं है कि एकदम वाइट लगेगा, ऐसा नहीं है, येलो येलो टाइप का एक शाइनिंग आएगा स्किन पे, तो ऐसे अच्छा है। और जैसे कि मैं बोली हुई वाला face wash जो है वो उसमें स्क्रबर यूज़ किया गया है, तो मैं बोलूँगी ये वाला जो face wash है, इसे face wash नहीं है, एक्चुअली एक स्क्रबर है, क्योंकि इसमें आ, बहुत सारा स्क्रबर यूज़ किया गया है, मिक्स किया गया है। तो जो हमारा स्किन होता है ना, फेस का हो या फिर बॉडी का हो, हो, स्क्रबर कभी भी रोज़ यूज़ नहीं करना चाहिए स्किन में, नहीं तो स्किन जो है वो डैमेज हो जाता है। तो ये वाला face wash जो है वो अच्छे से आपके स्किन को साफ भी नहीं कर पाता है, मतलब ये वाला face wash just as a scrubber work करता है। मतलब आपका स्क्रब करना है तो डेफिनेटली इसको यूज़ कर सकते हो, मैं बोलूँगी। ऐसे में एज ए face wash तुम इसको रोज़ यूज़ मत करो, मैं बोलूँगी कोई भी इसको यूज़ ना, ना करिए, क्योंकि ये वाला face wash जो है अच्छे से आपकी स्किन को क्लीन नहीं कर पाता है। जस्ट एज ए स्क्रबर उसको बस टैनिंग को हटा देता है, स्किन थोड़ा सा कॉम्प्लेक्शन में आ जाता है, और जो एक्सफोलिएशन वाला चीज़ है वो वाला ये वाला face wash करता है। तो as a scrubber MYLO VEDA UBTAN face wash को एज ए स्क्रबर में यूज़ करने के लिए मैं रिकमेंड करूँगी। As a face wash use मत करो, हफ्ते में एक बार या दो बार आप स्क्रब कर सकते हो आपकी स्किन पे, लेकिन रोज़ रोज़ स्क्रब करना सही नहीं है। आपका स्किन का जो पोर्स होता है वो ओपन हो जाता है, तो स्किन पोर्स जो है अगर रो, रोज़ रोज़ आप ओपन करते रहोगे तो सही नहीं है, मुझे नहीं लगता वो सही है। हफ्ते में एक बार कर, कर सकते हो, सबसे ज़्यादा दो बार कर सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं। सो, ऐसे तो as a scrubber MYLO VEDA UBTAN face wash is a good face wash as a scrubber. As a face wash मैं नहीं बोलूँगी इसको, रिकमेंड भी नहीं करूँगी, किसी को नहीं बोलूँगी कि आप जाओ भाई इसको as a face wash use करो, तो आपका स्किन एक तो वो अच्छे से क्लीन नहीं होगा और दूसरा रोज़ रोज़ स्क्रबिंग करना भी सही नहीं होगा आपके स्किन के लिए। सो, दोनों ही सही नहीं है। तो एज ए स्क्रबर मैं रिकमेंड करती हूँ इसको, एज ए face wash मैं नहीं रिकमेंड करती हूँ, ठीक है।
सो, ठीक है thank you for watching this video. आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।